देखिए 5.3 का पांचवा क्वेश्चन कह रहा है the first term of an AP is 5। हम पढ़ते जा रहे हैं और आप लिखते जाओ। The last term is 45 and the sum is 400। Find the number of terms and the common difference. क्या कह रहा है, हिंदी में पढ़ देते हैं। वैसे हिंदी में पढ़ने कोई मतलब नहीं, इतनी हिंदी आजकल लड़कों को आती है, जब से वो व्हाट्सअप आ गया है, पिक पिकबाजी करने लगे हैं। लिखा है किसी एपी का प्रथम पद 5 है, अंतिम पद 45 है, योग 400 है, तो पदों की संख्या और सर्वांतर ज्ञात करिए। अब तो हिंदी भी तुम्हें आने लगी होगी, नहीं आने लगी? सर्वांतर कहते हैं उसको, पता है, मालूम हो गया। अरे वाह, हैं, वेरी वेरी गुड। लिखा है फर्स्ट टर्म इज 5, यानी जो गिवन है वो ए दिया है 5, ठीक है। लास्ट टर्म, अब देखिए हम मान लेते हैं कि एन टर्म्स हैं, तो हम इसको चाहे कहें एल और चाहे कहें टी एन, हम ए एन नहीं कहेंगे, किताब में ए एन लिखा गया, मेरी आदत ए एन करने की नहीं है, टी थोड़ा सा एक इसका स्टेटस बढ़ जाता है टर्म। ये दिया है 45, अब सम दिया है तो सम भी कितने टर्म का होगा, एस लिख दो केवल, सम दिया है 400, तो find the number of terms and the common difference. Number of terms निकालना है और कॉमन डिफरेंस निकालना है। देखो ध्यान से, हमारे पास सम का फार्मूला, भैया अब सिंपल सी बात है, पहली बात तो दो चीज़ें निकालनी है तो दो कंडीशंस होनी चाहिए, एक कंडीशन सम की लगानी पड़ेगी और एक कंडीशन nth term की निकालनी पड़ेगी। तो हम nth term का पहले फॉर्मूला नहीं लगा सकते, क्योंकि अगर टी एन लगाते हैं हम तो फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. तो हमको एन भी चाहिए और वहाँ डी भी चाहिए, वहाँ से दोनों चीज़ें मिलेगी नहीं। तो फार्मूला सम का कौन सा लगा दें हम, N by two A plus L लगा दें। क्यों? अब आप कहेंगे हम तो ए प्लस एल नहीं लगाएंगे, ना लगाओ, उसमें आपको क्या मिलेगा, कोई वैल्यू नहीं मिलेगी, एन और डी में एक रिलेशन मिलेगा, फिर टी एन का लगाएंगे वहाँ रिलेशन मिलेगा, दोनों को सॉल्व करना पड़ेगा। तो यही लगाइए। एस क्या दिया हुआ है 400, एन हमको मालूम नहीं, ए कितना दिया है 5 प्लस एल कितना दिया है 45, तो N 400 is equal to N by two, ये कितना आएगा 50 आएगा। एन निकालना है ना, तो 400 इधर लिखा रहने दो, 2 का डिवाइड है मल्टीप्लाई आएगा, 50 का मल्टीप्लाई है वो डिवाइड में आएगा, बराबर एन। तो एन की वैल्यू क्या हो गई, पन्ना अट्ठे चालीस, आठ सोलह, तो एन की वैल्यू तो आ गई 16।
यानी नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो गए, 16 हो गए। अठारहवां क्वेश्चन है ना, अठारहवां। और आपको डी निकालना है तो उसके लिए क्या लगाएंगे, फिर टी एन लगा दो। टी एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. T N बोले तो अच्छा एक चीज़ और, हम इसी फार्मूले में, इसी फार्मूले को अगर हम, अब वैसे अच्छी बात नहीं है, लेकिन इसी फार्मूले को लिख दें हम एस बराबर N by two, two A plus N minus one into D, और वहाँ एन रख दें तो डी निकल आएगा, लेकिन हम काहे निकालें। टी एन कितना दिया है 45, ए कितना दिया है 5, प्लस एन कितना दिया है 16 माइनस 1 और डी पता नहीं, प-, 5 को इधर ले आओ तो इधर 40 हो जाएगा, उधर 15 डी हो जाएगा, तो डी का मान क्या आएगा 40 बटे पंद्रह, पाँच अट्ठा चालीस, पाँच तिया पंद्रह, डी का मान आएगा आठ बटे तीन। तो ये आपका question number 5, EXERCISE 5.3।